प्रेंज आज की धमा के दर वीडियो में आपका एक बर फिर से में स्वागत कर दिए फ्रेंज आज की वीडियो में एक खास मशीन के बारे में हम बात करना चाहेंगे तो खास मशीन आप देखी रहे होगे अब जनजट का काम क्या होता है कि हमें ग्लीनिंग की मशीन भी अलग लेनी पड़ती है और पिसाई की मशीन भी अलग लेनी पड़ती है और पेकिंग की भी मशीन अलग लेनी पड़ती है लेकिन अगर आपको एक ही मशीन में सभी काम हो जाए तो कितना आसान रहेगा आपको भी कितना बढ़िया रहेगा कि एक ही मशीन में सभी काम हो जाए तो देखिए दोस्तो आज हम एक ऐसा प्लांट लेके आगए आपके लि अगर आपको इसमें 200 kg 500 kg 800 kg उतना भी चाहिए तो भी आपको इसमें मिल जाएगा तो दोस्तो आगे भी सुनिए इस मशीन के बारे दोस्तो खेत में से कोई भी आना जाता है गेहूं आता है उसके बाद उसकी क्लीनिंग फिर उसकी ग्रैंडिंग फिर पूरा पेकिंग होके जो आटा बाजर में सेल्ट करने के लिए जो तैयार होता है वो पूरा का पूरा जो प्लान होता है वो यहां पे आपको दिख रहा हो यानि कि एक खंटे में 1000 kg का पूरा प्लांट आएगा दोस्तों उसमें से आपको देश्टोन और पिश्टोन और वो सभी पूरा का पूरा जो प्लांट होता है वो आपको इसमें से मिल जाएगा दोस्तों यह जो अभी गाड़ी लोड हो रही है दोस्तों यह पटना में जा र एक चकी का करना है दो चकी का करना है मतलब 200 kg के लेकर पूरे 2000 kg तक का आप इस तरह का प्लांट कर सकते हैं जिस पे क्लीनिंग छटाई भी हो जाएगी आटा भी निगल जाएगा और पेकिंग मेशिन भी हमारे पास है दोस्तों पूरा का पूरा प्लान अवेलेबल है और आप दोस्तों और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर ज़रूर करें थैंक्यू